इसकारिक्रम के पुन्यार जख हैं इसमगरी में आते जैसे महविर प्रभु जैसे महविर प्रभू चन्थ जल किना बिए आई गुरू दीव दिखो अज मेले खाओ आई गुरू दिखो अज मेले खाओ और अब हम सभी सीचर्ता से अपने-पने स्थानों की और आए यह है इस करम को हम यहाँ पर पूमता देते हैं और वे मुनिराज सभी वर्तमान में ऐसे निर्यापक सुर्मन प्रथम जेश्ठ सेलेश्ठ मुनिराज परंपू जेक सुवाट स्री समय सागर्दी महा मुनिराज के संग में सोसोबेत हो रहे हैं उस अपस्चरिया का दिन अपनी दिन्चरिया को उस संयम को अंगीकार करके उनकी चरण सन्निदी में बंडा छेत्र में चातुरमास उनका विसानंद संपन हो रहा है और अभी जै बोलो ऐसे मुनिराज स्री निर्ग्रंत सागर जी से लेकर निलेव सागर जी महा मुनिराज जी की और अब हम सभी मुनि स्री के मंगल स्री चर्णों में यहां पर निवेदन करते हुए कि हे महराज स्री हे महराज स्री आपकी आज के इस पावन आवसर पर दिप्वे देशना का हम सब सरुन करें नमोस्तू महराश्री नमोस्तू महराश्री नमोस्तू महराश्री ओम् नमह सिथे भ्याः ओकारं बिन्दु सैंयोक्तं नित्यं ध्यायंति योगिनह कामदं मोक्षदं चैव ओमकाराय नमो नमह अरह मित्यक्षरं ब्रह्म वाचकं परमिष्ठिनह सिद्ध चक्रस सद्वीजं सर्वत हप्रडमाम्यं देवाद देवे कजाराट स्री शांतिनाथ बगवान की अच्यर गुरुवर श्री विद्या सगर जी महराज की स्री शांतिनाथ पदपंकज चंचरी का देवान राह समभवन गड़नाव्य बेताः इकोस्मिति शुवति शांति बिहीन तोपी भग्त्या प्रकर्णिश वपयामी चतर प्रवावा भगवान सांतिनाथ की इस्तुति निरंतर आगे बढ़ते बढ़ते अपने मंजिल के करीब है आज भगवान की इस्तुति बढ़ते हुए काव्य नंबर 111 से प्रारंब करते हैं सुक्ष्म और अवगाहन गुड से बादितना जो होते हैं ना बाधा पहुचाते अनको जो योगी निर्पिछत हैं जो छोटी ना बड़े किसी से अब भाब सब का समय है शांति नात मन वर को नित मैं सतत नमन करता शमने इस धरती पर सभी सार मैं सार रहा निज का चिंतन शुद्ध पार नामिक से होता जीव जीव मैं नित मन्तन जिनने हमें सिखाया करना करध्यातम खामन नियहा ऐसे जिन वर शांति नात को सतत नमन करता है जहां आत्म प्रदेशों में निवद्ध हैं अतिगाडे निश्चेतन कर्म विविद भेद युत कर्म धूली को धोने का जो जाने धर्म निज आतम की आण रुची से धो करकर नभूए जोगो शांति नात उनमन वर जी को सतत नमन करता है जहां मूल और उत्तर कर्मों के कारण भूत बने जो भाव वेदर भूति असत ध्यान से योग कसायों को कर चाओ निज में निज पुर्शाथ अस्त्र की शुदी से सब जीत निये शांति नात उनमन वर जी को सतत नमन वन प्रीत निये भगवान की स्त्ति से हमें और क्या-क्या प्राप्त होता है कौन से हमारे भावों का परिणामों का या दुर विचारों का विनाश होता है यह इस अगले काव्य में बताया जा रहा है काव्य नंबर 115 कारियं क्रतं ही मयकेद महं करेश्य शक्तो ना कोन्य जन एव मदान्धकारं करत्रेत्व मूलम अपरित्य समापुशान्तिम तम्शान्तिनाथ मुनिपंसत तम्नमामें कारज यह मैंने कर पाया मैं ही इसे करूंगा और अन्य नहीं कोई भी रखता करने की शक्ती मद जोर। करत्रित्व भाव नाशक यह भगवान की इस्तुति है इस्तुति तो क्या भगवान की इस्तुति करने से हमारे कौन-कौन से भावों का विनाश होता है यह प्रतिफल यहां बताया जा रहा है हर व्यक्ती के अंदर एक करत्रित्व भाव करत्रित्व शक्ति के माध्यम से बहुत बल जोरी के साथ रहता है और इस कर्तित शक्ति के कारण से ही हर आत्मा हर जीव कुछ ना कुछ करने की इच्छा करता है वह कर्तित बुद्धी के माध्यम से हर कारे करता है और हर कारे को करते हुए यह विचार करता है कि यह कारे मैं ही कर सकता हूँ यह कार्य मैं ही कर पाया यह कार्य और कोई नहीं कर सकता इस तरह का विचार जो करत्रित बुद्धी के माद्यम से आता है यह अहम बुद्धी के कारण से उसके अंदर यह विचार उत्पन होता है आचेरे कहते हैं सभी आत्माओं में अनंत शक्तियां हैं और वह अनंत शक्तियां कभी ना कभी किसी ना किसी रूप में इस उपादान के अंदर किनी ना किनी निमितों के माद्यम से उदगाटित होती रहती हैं उन उपादान और निमित के माद्यम से होने वाले कार्य में यह आत्मा जब करत्रित बुद्धी धारण कर लेता है तो इसके अंदर एक अहम भावत्पन होता है कि यह कार्य मैंने किया यह कार्य सिर्फ मैं ही कर सकता था मेरे अलावा और कोई इस कार्य को करने में समर्थ नहीं हो सकता मैं ही यह समर्थ रखता हूँ ये मेरा ही पुरशार्थ है या मेरा ही ये भाग्य है इस तरह से हर एक जीव में अपने किसी ना किसी करत्रित्त के प्रती एक अहम भुद्धी बनी रहती है चाहे वो कितना ही वड़ा बिजनिसमेन हो, चाहे वो जॉब करने वाला हो चाहे वो कोई एक सिंपल हाउस होल्डर हो या कोई एक साधू भी हो तो उसके अंदर भी ये भाव आ सकते हैं अगर वह अपने करत्रित्त भाव को पैचानता नहीं है तो भगवान शांतिनात की इस्तुति करने से हमें अपने हर एक उन भावों का विनास करना है उन भावों की शांति लाना है जो भाव हमारे अंदर संसार व्रद्धी का कारण बनते हैं ये करत्रित्त भाव संसार व्रद्धी का एक बहुत बड़ा भाव है हर व्यक्ति के लिए अगर कुछ करने को न मिले तो उसे ऐसा लगता है जैसे मैं कुछ किसी काम का ही नहीं हूँ यह वही करत्रित भाव है जिसके कारण से आज बेटे बेटियों को एक पढ़ाई की दौड में दौडाया जाता है जौब करनी की दोड में दोडाया जाता है कुछ नई नई प्रोजेक्ट बनानी की दोड में दोडाया जाता है कुछ इनिसियेटिव लेने की दोड में दोडाया जाता है कुछ करो, कुछ पाओगे तब कुछ आपकी जीवन में कुछ आपका महत बनेगा इस तरह की भावनाएं जो प्रवल होती हैं ये इसी करत्रित भाव के कारण से होती है तो ये वह करत्रित भाव है जिसके कारण से हर जीव हर संसार का कोई ना कोई प्रानी अगर थोड़ा सा भी स्वस्त है जिसकी बुद्धी काम कर रही है जो अपने हाथ पेरों से कुछ अच्छा कर सकता है तो वो चाहता है कि मैं कुछ ना कुछ ऐसा कर लूँ जो दूसरा ना कर सके या कुछ ऐसा कर लूँ जिसके कारण से हम बड़े निश्चिन्त हो करके अपना जीवन जीते रहें कभी आदमी मन की तृष्णा की पूर्ती करने के लिए भी बहुत कुछ करता रहता है और कभी आदमी कुछ योगिता हांसल करके भी कुछ अच्छे कार भी कर लेता है जो समाज के लिए दूसरे लोगों के हित के लिए कभी काम में आने वाले होते हैं से भी काम कर लेता है सम मिलाकर के करत्रित बुद्धी उसे कहा जाता है जब हमारी आत्मा में ये भावा जाए कि ये कारे हमको ही करना है हमको ही करना है हमारे लावा कोई नहीं कर सकता है और उस करतापन का भाव उसके अंदर इतना द्रड़ हो जाए कि वह उस करतापन के साथ साथ अपने अंदर एक स्वामित्त का भावी ले आए कि मैं ही इस कारे का स्वामी हूँ ये तीन चीजें एक साथ चलती हैं करता भोकता और स्वामी पना यहां आपके सामने कहा जा रहा है कि ये कारे मैंने किया मैं इसे करूंगा इस तरह की जो फिक्र में भी पड़ा रहता ह वो निरंतर अपनी कर्तित शक्ती का प्रियोग करता रहता है ये कर्तित शक्ती आत्मा की शक्ती है अब ये शक्ती तो शक्ती होती है उस शक्ती का उपियोग आपको किधर करना है ये आपकी अपनी बुद्धी पर डिपेंड करता है उस कर्तित शक्ती का उपियोग आप सं संसार के अनेक कामों को करने में भी लगा सकते हैं और उस कर्तित शक्ति से आप अपने कर्मों की निर्जरा आप अपनी आत्मा का शुद्धी करन आप अपनी आत्मा के अंदर कर्मों का च्छे करने में भी उस सक्ति का प्रियोग कर सकते हैं हमें क्या करना ये हमारे उपर डि आप देखें जैसे ही बेटा या बेटी बड़े हो जाते हैं तो बड़े होने के बाद में उनके लिए सामने अगर कुछ कर्तित होता है तो क्या होता है हमें विवाह करना है विवाह करने से ही समझ में आता है कि हमारा जीवन अब सेटल हो जाएगा अगर विवाह नहीं हुआ तो फिर ऐसा लगता है कि जैसे अब हमारे लिए जीवन में कुछ आगे होगा ही नहीं ये उनकी उस कर्तित बुद्धी के कारण से कि हमें कुछ करना है क्या करना है? किसी को विभावी करना होता है तो किसी को ब्रह्मचर भी धारण करना होता है ये depend करता है कि हम क्या choice कर रहे हैं ये पुरुशार्थ जो अंतरंग में चलता है ये कर्तित तो आत्मा की एक सामान ने सक्ति है उस सक्ति का प्रियोग हम के धर भी कर सकते हैं मोहो के कारण से, अपने कसायादी कर्मों के कारण से वे सक्ति हमें बाहरी पुरुशार्थ से भी जोड सकती है और हमें भीतरी पुरुशार्थ से भी जोड सकती है इसलिए ये कर्तित बुद्धी संसार का कारण बनी रहती है जब मोहो के साथ चलती है तो यहाँ पर भगवान सांतिनात की स्थुति करते हुए कहा जा रहा है कि है भगवन हमने अपने जन्मों में और इस जन्म में भी कई ऐसे कारे किये और मैं करना चाहता हूँ यह सोच करके कि हमारे अंदर यह करतित शक्ती है और इसके कारण से जब यह मद बढ़ जाता है तो उस मदांधता के कारण से हमारे उस करतित भाव का कवीवी विनास नहीं हो पाता और वे विनास हे भगवन आपकी इस्तुति से ही संबभ है क्योंकि आपने सब प्रिकार का लोक का करत्त्त बाहरी करत्त्त सब आप छोड़कर के बस आप केवल निज आत्मा के भावों के करता बने इसके अलावा आपके अंदर और कोई करतापन नहीं आया ये करतापन एक बहुत बड़ी चीज होती है आदमी कभी भी किसी भी कारे के लिए निमित होता है लेकिन वे ये सोचता है कि मैं इस कारे का करता हूं करता तो कभी किसी कारे के आप होई नहीं सकते अगर कोई कुमार घडा बनाता है तो वे कुमार भी ये सोच लेता है घडा म बनता है वो उसकी अपनी उपादान शक्ति से बनता है अगर मिठी होगी मिठी वैग घड़े की रूप में ढलने लायक होगी तो यह कुमार उसमें हाथ लगा पायेगा कुमार का एक हाथ का सपोर्ट देना कुमार का उस आकरती में उसको बना देना वह यह नहीं समझ पाता कि हमारे हाथ का सपोर्ट तो एक छोटा सा उसका पार्ट है बहुत बड़ा पार्ट तो उस मिट्टी का है जो मिट्टी अपने आप में मूख है इसलिए उसको मूख माठी कहा गया गुरुदेव ने मूख माठी नाम का महा काविर अच्छा और वह मूख माठी होते हुए भी वो कभी अपने कर्टित को नहीं बखानती है कि देखो घड़ा किस से बना कोईले से तो नहीं बन जाएगा लकडी से तो नहीं बन जाएगा इस चटाई से तो नहीं बन जाएगा कागज से तो नहीं बन जाएगा वो बनेगा किस से मिट्टी से जो मिट्टी द्रव्य है वो उसकी उपादान शक्ति है वो उस रूप में ढलने की छमता रखने वाली मिट्टी होगी तो वो ढलेगी वो ढलेगी तो उसको आकार मिलेगा कुमार ने क्या किया उसको चाक पे चड़ा करके एक आकार ही तु दिया लेकिन कुमार उसके लिए ये सोच लेता है कि ये गड़ा मैंने बनाया उस पर अपना ब्रांडिड टेक लगा देता है फिर उसको जो है बैचता है, मन चाहे पैसे उस से लेता है मैं इसका जो है ओनर हूँ ऐसा उसके अंदर फीलिंग आती है ये सब उसकी अज्ञानता होती है क्योंकि कारे अगर देखा जाए तो किस से हुआ मुख्य रूप से? उस मिट्टी से हुआ, उपादान से हुआ वो उसकी उपादान सकती है लेकिन दुनिया का हर आदमी निमित्ट के रूप में होते हुए भी अपने आपको सर्वे सरवा मान लेता है यह अहंकार बुद्धी ही उसे संसार में भटकाने का कारण बन जाती है इस कर्तित बुद्धी को ध्यान में रखते हुए हर व्यक्ति को यह सोचना है हम अपने घर, परिवार को चलाने के लिए अपने पुत्र, पुत्रियों को आगे बढ़ाने के लिए एक निमित्ट मात्र है अगर हर माता पिता अपने बेटे बेटियों को एक अच्छा निमित्ट के रूप में प्रस्तुत करे तो वे उनके उपर कभी अपना अधिकार नहीं जमाएगा जब कर्तित बहाव चरम पर होता है तब स्वामित्ट की बुद्धी आती है जब स्वामित्ट की बुद्धी आती है तब वे भोक्ता बनता है और जब ये कर्तित भोक्तित स्वामित तो ये तीनो भाव एक साथ चलते हैं और इस आत्मा के अंदर ये भाव बढ़ते रहते हैं तो बस इसका संसार बढ़ता चला जाता है इस काब में कर्तित सक्ति का नास करने के लिए कर्तित के मूल को उस मूल सक्ति को समाप्त करने के लिए भगवान शांतिनास से प्रार्थना की जा रही है और आगे के काब में भोकता और स्वामी पने का नास करने के लिए ये भी हमारे विकारी वहाव है इनका भी विनास हो ये भगवन इसलिए मैं आपकी इस्तुति कर रहा हूँ ये प्रार्थन की जा रही है करता हमेव विभवस्य माहांश्य भोकता स्वामीति संस्रति विवरधि विमोहे तून ध्यान इर्न नाश निज कही परमार्थ मोख्याईस तम शान्ति नाथ मुनिपम सततम नमामी मैं ही करता कार्य करन का इस वैभव का मैं भोकता स्वामी भी मैं ही हूँ इसका भववरधन कारण होता जो परमार्थ मुख्य ध्यान से लिज से लिज विदिनाश के मैं करता हूँ मैं ही भोकता हूँ और मैं ही स्वामी हूँ ये तीन भाव हर आत्मा में चला करते हैं अगर आप परमार्थों का अपने आपको करता मानेंगे तो आप उसे भोगने की कोशिश करेंगे वो आपके लिए भोकता बस्तु बन जाती है और जो चीश हमारे लिए भोकता बन जाती है उस पर हमारा स्वामित बन जाता है ये हमारी है इसलिए हम उसके स्वामी बन जाते हैं ये करता भोकता और स्वामी पन का भाव आध्यात्मिक रूप से विकारी भाव कहलाता है सांसारिक जीवों के लिए लौकिक दरष्टी से भाव अच्छे माने जाते हैं कुछ बनो कुछ करो जितनी ज़दा आपकी ओनर्सिप होगी जितनी ज़दा आपकी जमीन, जायदाद, फैक्ट्रियां होगी जितनी ज़दा आपके पास में जमीनें की संख्या और बिल्डगों की संख्या होगी उतने बड़े आप आप मी कहला होगे लौकिक दृष्टी से जितना ज़्यादा आपके लिए काम करने वाले आपके अंडर में रहने वाले लोग होंगे हजारों लोग आपकी मिलों में और फैक्टरियों मैं काम कर रहे हैं आपको लगेगा मैं सब का स्वामी हूँ जिसका आप स्वामी हो उसके आप भोकता भी हो आप उसको भोकता कैसे रहे हो तो वह जो आपको सुख दे रहा है आप उसके भोकता हो उसके लिए जो आप दिसा निर्देश दे रहे हो आप उसके भोगता बने हुए हो और इस भोगता पने से भी आपको सुख मिलता है वे जिसको हम भोगना चाह रहे हैं वो हमें सुख के रूप में भी हमारे लिए भोगता हो सकता है और दुख के लिए में हमारे लिए भोगता हो सकता है जब वही कंपनी के लिए विद्रों ख़ड़ा कर देते हैं किसी भी आरे का कोई भी आंदोलन करने लग जाते हैं तो वही हमारे लिए जो भोकता बने थे जिनके हम सुक के लिए भोकता बर रहे थे वो हमारे लिए दुख के भोकता भी बन जाते हैं तो आचारे कहते हैं वास्तम में तो आप अपने सुख दुख के भोगता हो वो भी एक उपचार से व्यवहार से लेकिन वास्तम में अगर देखा जाए तो आत्मा केवल अपने सुद्ध भावों का करता है सुद्ध भावों का भोगता है और अपना आत्मा केवल अपनी आत् किसी दूसरे के हम कभी स्वामी हो नहीं सकते। पूरी की पूरी कुरूस का आप देखते हो मंदिरों में जो चीजे दान दी जाती है कोई वेदी दान देता है कोई तुजोरी दान देता है कोई पंका भी लगा देता है तो भाई उस पर अपना नाम लिख देता है जब जब तुजोरी पर कोई पैसा डालने जाए कोई गु लेकिन इन से चीज़ों के प्रिवरेसन के नहीं रहती है, कोई पंखा कितने साल तक चलेगा, कोई लगा हुआ पत्थर कितने वर्सों तक चलेगा, हर चीज अपने 10-20 साल के बाद अपना अस्तित खो देती है, लेकिन आदमी के अंदर वे मोह का बाह उससे इतना चिपकता है कि वे सोचता है कि अगर ये पत्थर यहां परग गया, तो मैं अमर हो गया, ऐसा सोचता है, हमने कुछ देए और उसको नाम देख चांदा है, तो हमारे का कोई मतलब दे भी रहा है, और जब तक वे चीज रहे तब तक उसको नाम देखना है, अग उसके नाम साब कोई चु जाएगी पुर्षे नाम उसका बना रहना चाहिए यहां तक की की आदमी वेदी दाना बता है भगवान के लिए वेदी पर बिठा देता है फिर भी वेदी आगर कभी बिगड़ती हैं मिटती हैं तो सामने आप बढ़ा हो जाता है यह वेदी मेरे पुर्खों ने बनाई थी आप कौन होती हैं इसको अटाने वाले हर चीज दस साल के बाद 20 साल के बाद में बदल जाती है 20 साल में तो हर किसी की ओनर सिब भी बदल जाती है अगर आप कहीं किराये पर रह रहे हो 20 साल के बाद आप उसके मालिक भी हो जाओगे लेकिन मंदिर में दान देने वाला आद लड़ने के लिए सामने खड़ा हो जाएगा हुई इसे हम परपरणती के रूप में नहीं देखते हैं परपरणती में स्वपरणती मान लेते हैं वो बड़ा हो रहा है तो ऐसा लग रहा हम बड़े हो रहे हैं वो कुछ बन गया तो ऐसा लगता है इसे हम कुछ बन गए हमारा अपने बेटों और बेटों इतना सुवामित करता है कि हम करता वने हैं हम उनके लिए निमित रहे हैं लेकिन जब किसी के लिए कोई हो जाता है वह को अपना करता मान के चलते हैं मैंने किया यह किसकी कृती है किसकी कृती है यह मेरी कृती है यह मेरी कृती होगी उसको भूगूँगा भूगने का मतलब उसके आध्यम से मिलने वाला सुख है उसके भूगना चाहता हूँ इसलिए मुस्वामी के लाज़े हैं तो भी केटियों का करता है आप सभी जिन्वाणी माता काओ मुनिस्री के करकमलों में अरपन करने का भी सोभागे प्राप्त कर रहे हैं आप सभी जिन्वाणी माता काओ मुनिस्री के करकमलों में अरपन करने का भी सोभागे प्राप्त कर रहे हैं आप सभी जिन्वाणी माता काओ मुनिस्री के करकमलों में अरपन करने का भी सोभागे प्राप्त कर रहे हैं आप सभी जिन्वाणी माता काओ मुनिस्री के करकमलों में अरपन करने का भी सोभागे प्राप्त कर रहे हैं आप सभी जिन्वाणी माता काओ मुनिस्री के करकमलों में अरपन करने का भी सोभागे प्राप्त कर रहे हैं और वे निमित तो उतना ही हैं जैसे कुमार अपने घड़े को बना रहा है आत जैसा लगाओगे बैसा बन जाएगा आप सभी जिन्वाणी माता काओ मुनिस्री के करकमलों में अरपन करने का भी सोभागे प्राप्त कर रहे हैं स्वामी नहीं बनता और सब कुछ करके भी बिलकुल निर्पेक्ष रहता है ऐसे व्यक्ति को दुनिया पशंद करती है और ऐसे ही नेताओं में तीर्थंकरों की गिंती आती है धर्म तीर्थ को बढ़ाने वाले धर्म के नेता होते हुए भी वे कभी करता भोकता स्वामी बुद्धी के साथ में कुछ नहीं करते हैं उनके अंदर किसी भी चीज से लगाव नहीं होता इस तरह का जो ग्यान हमें दे करके गए हैं उन भगवन्तों का अगर हम ध्यान करेंगे तभी हमारे ये भावों का बिनास होगा भावों का विनास ध्यान से होता है ध्यानईर ननास निज कही परमार्थ मुख्यी परमार्थ की मुख्यता वाले निज भावों से जब हम अपना ध्यान आत्मा के परणामों का भाव और उसका ध्यान करते हैं तब उन परिणामों से करता भोगता स्वामित वुद्धी का विनास होता है इसलिए हम भगवान करते हैं कि भगवन यही हमारे सिर्फ हैं जिन्हों में अरपन करने का भी सौभा के प्राप्त कर रहे हैं आप सभी जिन्वानी माता काओ मुनिस्री के करकमलों में अरपन करने का भी सौभा के प्राप्त कर रहे हैं आप सभी जिन्वानी माता काओ मुनिस्री के करकमलों में अरपन करने का भी सौभा के प्राप्त कर रहे हैं जो भोजन आप बना रहे हो उसके भी आप करता बन जाते हो मुनि माराज अगर आपके घर में आजाएं आपने निरंतरा आहार करा दिया तो उसके भी आप करता बन जाते हो हर चीश के हम करता बने रहते हैं चातरमास हो गया किसने कराया बुलो कमेटी ने सब कोई पनागर वालों ने तो करता बन का भाव या तो हम नगर के उपर डाल देंगे कमेटी के उपर डाल देंगे लेकिन करता बन के भाव में मजा तो आता है नहीं समझवाया है बिना उसके तो फिर ऐसे तो हर चीश बहती रहेगी कोई भी चीश कहीं भी हो जाएगी कोई भी चीज किसी के लिए अगर जिम्मेदारी से नहीं होगी, तो तो कोई विवस्था ही नहीं बनेगी, तो विवस्था तो बन जाए, लेकिन उस विवस्था में मद ना आए, अहम बुद्धी इतनी ना आए, कि हम वास्तविक सुरूप को ही भूल जाएं तो वै विवस्था वीतर की अच्छी बनी रहती है इसलिए अंतंत में ये आध्यात्मिक भाव भी आपके लिए दिये जा रहे हैं और उसके साथ साथ देखो क्या होता है जिन भावों के कारण से हमारे अंदर दुख होता है वो सब भाव हमें वियोग बुद्धिस्तां ताम राग मोह जनितां मनुते स्वकियां मिध्यात्व संग रहिते नशमम समाक्तम तम शान्तिनाथ मुनिपम सततम नमामी तेह जनित जो दुख सुखों को रोग वियोग दशाओं को राग मोह के कारण उनको माने निजविपदाओं को इसमे जात परीक्रह से है रहत हो रिशम प्रांत किये है शातिनाथ उनमनिवर जीत सतत नमन हम अज किये देह जनित जो दुख सुखों को रोग वियोग दशाओं को राग मोह के कारण उनको माने निजविपदाओं को ये वो भाव है जिसके कारण से ही हम अपने दुख सुख के भी भोगता बन जाते हैं करता बन जाते हैं और स्वामी बन जाते हैं हम दूसरे की क्या बात करें कमपनियां हैं फैक्टरियां हैं पोते पोतीयां हैं बेटे बेटीयां हैं घर हैं मकान हैं ये तो बहुत अलग से प्रतक दिखने वाली चीज़ हो गई लेकिन जो शरीर हमारे साथ लगा हुआ है जो शरीर हमारा अपना हम जिसे कहते हैं उस शरीर में भी अनेक तरह के दुख सुख होते रहते हैं उस शरीर में भी रोग अनेक तरह के कभी रोगों के माध्यम से दुख होता है तो कभी निरोगता से सुख मिलता है where, rog और nirog का सुख या दुख भी हमारे लिए जब ऐसा लगता है कि ये मेरा है तो ये भी हमारा एक बहुत बड़ा मिथ्या भाव होता है इस मिथ्या भाव के कारण से शरीर को अपना माना जाता है और शरीर में होने वाले सुख दुखों को अपना माना जाता है हम भूल जाते हैं कि मैं क्या था हम केवल यही समझते हैं कि अगर शरीर में रोग हुआ तो मैं रोगी हो गया शरीर दुखी हुआ तो मैं दुखी हो गया शरीर में कोई तरह का निरोगता आई तो मैं सुखी हो गया लेकिन वो मैं कौन था वो कभी किसी को ग्यात नहीं रहता आच्छा रे कहते हैं जब तक मैं हम अपने आपको मैं आत्मा अपने आपको शरीर रूप मानता है शरीर के सुखदुख से ही अपने आपका सुखदुख का आगलन करता है उस आत्मा को बहिरात्मा कहा जाता है क्या बोलते हैं बहिरात्मा जब वह आत्मा शरीर से परे सुखदुखों को अपने आत्मा के करम के फल से भी होने वाले सुखदुखों को अपना नहीं मानता तम उस आत्मा को अंतर आत्मा कहा जाता है क्या कहते हैं अंतर आत्मा आत्मा अपनी आत्मा में रहे करम के फल से भी मिलने वाले सुब्दुक हैं देह से मिलने वाले सुब्दुक हैं ये भी उसके अपने नहीं हैं और ये अगर अपने बने रहते हैं जब तक अपने रहते हैं, तब तक वह बहिरात्मा कहलाता है, और बहिरात्मा धर्मात्मा होता ही नहीं है, अध्यात्म की दरश्टी से, क्या समझ रहे हो, हाँ, हम पूजा कर रहे हैं, हम खूब दान दे रहे हैं, हम कूब मंदिर बना रहे हैं, लेकिन बहिरात्म बुद्ध तो नहीं शूट रही जब तक अंतर आत्म बुद्धी नहीं आती तब तक यह धर्म भीतर से सम्यक्त के रूप में आता ही नहीं और यही अंतर आत्म बुद्धी उसे यह बताती है कि मैं आत्मा हूँ तो कैसा आचरे कहते हैं तुम जैसे शरीर में पहुँच गए अपने आपको वैसे मानने लग गए नारकी बने तो अपने आपको नारकी मान लिया मनुष्य बने तो मनुष्य मान लिया लड़की बने तो लड़की मान लिया लड़का बने तो लड़का मान लिया कि लड़का लड़की भी मानते रहना ये भी बहिरात्म बुद्धी है आत्मा तो इन परियायों से इन शरीरों की इस्थितियों से बहुत उपर होता है और जब तक आप अपनी आत्मा को आत्मा नहीं मानोगे तब तक आपकी ये परियाय बुद्धी यही मिध्यात तो कहलाता है और यह मिध्यात तो जब तक रहता है तब तक भीतर से शांती आत्मिक शांती आती ही नहीं यह मुद्धी छूटे तो कैसे छूटे तो आच्छारे कहते हैं एक विचार अपनी आत्मा का अपने अंदर सदैव रखो अनन्त अनन्त धी शक्ति स्वे समवेद्यो अचल इस्थिति मैं कैसा हूँ मैं अनन्त अनन्त ज्यान अनन्त अनन्त शक्ति को धारण करने वाला अनन्त अनन्त धी शक्ति वाला मैं चैतन्य आत्मा हूँ मेरी इस्थिति अचल है सब कुछ चलायमान हो सकता है ये सरीर चलाएमान हो सकता है ये घर परिवार चलाएमान हो सकता है लेकिन मेरी आत्मा की इस्थिती कभी मेरे गुड़ों की इस्थिती कभी चलाएमान नहीं हो सकती अपनी आत्मा को इस रूप में मानो अचल इस्थिती है मेरी और मैं स्वे संवेद्य हूँ मेरा संवेदन मैं ही कर सकूँगा कोई दूसरे मेरे सुख दुकों में हाथ तो बटा लेगा मल्लम तो लगा देगा रोने धोने तो आ जाएगा मेरे पास में लेकिन भास्तम में सुख और दुक का संवेदन तो मुझे खुद ही करना होता है मैं अगर अपने आपको सुखी बनाना चाहे रख सकता हूँ तो मुझे कोई दुकी नहीं बना सकता मेरा सुख मेरे पास होता है उसका संवेदन करने का अधिकार मुझे है मेरा कोई भी सुख परास्रित नहीं है ये आत्म निश्चे अगर होता है तब उस बहिरात्मा से वे अंतर आत्मा में उस आत्मा का परिणमन हो जाता है ये अंतर आत्मा अगर बन जाता है तो फिर तो कहना ही क्या है जब भी दुख होता है तो किस से होता है परपरणती को स्वेपरणती मानने से होता है परपरणती में मनवा डोले आकुलता दुख सारे जब तक परपरणती में मनवा डोलेगा क्या रहेगी आकुलता ये मेरा ये मेरा मैं इसके लिए ये कर दूँ ये मेरे लिए ऐसा कर दे सब आकुलता है परपरणती में जब तक मनवा डोलेगा तब तक आकुलता है और जब आपको दिखने लग जाए निजचेतन ही दिखे निराकुल जब अरहन चित धारे जब हम ऐसे अरहनतों को, शिद्ध भगवनतों को ऐसे शांतिनात भगवान को अपने चित में धारन करेंगे तब हमें लगेगा अब आई निराकुलता और ऐसी निराकुलता का जो सुख होता है वही आत्मा का संभाव कहलाता है वही आत्मा का आत्मिक सुख कहलाता है उस सुक्की उपलब्दी बहिरात्म बुद्धी छोड़ने से होती है इसलिए हम अरियंत भगवान का भजन करते हैं शांतिनात भगवान का गुडगान करते हैं और ऐसे गुडगान करते हुए कितने महीने गुजर जाते हैं लेकिन फिर भी ऐसा लगता है कि आज हम पहली बार ही भगवान शांतिनात का गुडगान कर रहे हैं कितने महीने गुजर दी है इसी एक स्थान पर बैठे बैठे जुलाई से सुरू हुआ था तेरे नहीं तो चबदे जुलाई से सुरू हो गया होगा जुलाई पंदरा से हुआ था चलो जैसे भी हुआ हो तेरे चबदे पंदर सुले एक ही बात है अब देखो जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर और नवंबर चल रहा है कितने महीने गुजर गए भगवान की इस्तुति करते हुए सोचो अगर इस्तुति करने में भी नए नए भाव आ रहा है तो सुयम सांतिनाथ सित्ध भगवान के अंदर कितने नए नए भाव हर्स में उत्पन होते होंगे जिनको तो हम पकड़ी नहीं सकते हम तो उनके उपरी उपरी मोटे मोटे गुड़ों का बखान करते हैं अगर हम आपको ज़्यादा सूक्षमता से बताने लग जाए तो तो फिर आप कहोगे महाराज इस्तुति बहुत कठे नहीं हैं हमें तो सरली इस्तुति कर रहा है इसलिए आपको मोटा मोटा बताया जाता है यह अध्यात्म भी आपको लाश्ट में बताया जा रहा है करता भोकता स्वामी बुद्धी किसी पर नहीं रखना यह लाश्ट में बताया जा रहा है ताकि आप लोगों को ऐसा ना लगे कि शुरूबात से ही अगर हम करता नहीं है, भोगता नहीं है, तो फिर हम क्या करें, हम क्यों आएं, क्यों सुनें, क्यों देखें, क्यों पढ़ें सुन रहे हो? इसलिए ये लाश्ट में आपको बताया जा रहा है अब हमें अध्यात्म की ओर द्रश्टी रखते हुए अपने अंदर की उस परपरणती को शमन करने के लिए अरीहंत भजन कर प्यारे अरीहंत भजन कर प्यारे ये भजन किसलिए है? इस मिथ्यात के भाव को दूर करने के लिए परपरणती में निजपरणती मानने के भाव को दूर करने के लिए और आत्मा की निराकुलता को अनभव करने के लिए ये भजन है जब अरहन चित धारे अरी हन्त भजन कर प्यारे अरी रक्षा परह सती सराजनि दान दक्ष कारुण्य ब्रत यती पतव प्रती सुक्ष्म जन्तून अधारे कैश्य जगे पौरहती संप्रती श्री तम्शांती नाथ मुनिपम सततम नमामी तम्शांती नाथ मुनिपम राजा होने पर समाज की रक्षा में नितदान कुशल यती पती होने पर करुणा की सुक्ष्म जन्तू जो हैं दुर बल देखो जब वो राजा रहे महा मंडली के राजा रहे चक्रवर्ती जैसे महा राजा रहे तब उन्हों ने क्या किया? लगा है, समाज की रक्षा में अपना समय लगाया परजा की रक्षा की, उनके समय में कवी भी परजा के अंदर कोई भी कश्ट नहीं हो पाया, कैसा भी कोई भी उपद्रव उत्पात नहीं हो पाया जब वे राजा रहे तब उन्होंने प्रजा की अच्छे तरह से रक्षा की हर तरह से प्रजा को सम्रद बनाया खूब प्रजा को दान दिया किमिच्षिक दान देने वाले चक्रवर्ती होते हैं किमिच्षिक का मतलग जो इच्छा करो वो मिलेगा कोई भी चला है कैसा भी बिखारी टाइप का हो कैसा भी लूला लंगडा हो कैसा भी व्यक्ति हो महराज आपके राज में हमारी ये दसा तथास तू इतना ही करना उने तुरंत वहाँ पर बैटे हुए मंत्री जो भी उनके अनुचर होंगे वो सब उसको ले जाएंगे बता तेरे को क्या चाहिए घर चाहिए घर ले कपड़े चाहिए कपड़े ले भोजन चाहिए भोजन ले अन चाहिए अन ले क्या चाहिए पैसे चाहिए पैसे ले जो चाहिए सम मिलता है कोई चीज़ की कमी नहीं نو نو ندیاں मुहानों पर खड़ी रहती है जो नदी के मुहाने होते है और वहां से मंच आहा मिलता है किम इच्छीक का मतलब की होता है किम माने क्या इच्छीक माने तेरी इच्छा है, बता और वह सम मिलता है बस यूनी कहना कि मैं चक्रवर्थी बनना है नहीं तो तुम जैसे लोग हो तो वही कह वैटते कि महाराज है मैं चक्रवर्थी बना दो आपके लिए अगर इस तरह के राजा मिल जाएं तो तो फिर कभी वी प्रजा के लिए कभी दुख संभभी नहीं है ऐसे सांतिनाथ भगवान अपने समय के राजा थे चक्रवर्थी थे लेकिन जब वही मुनी राजा बन गए मुनी महाराज बन गए तब भी वो जीवों की रक्षा कर रहे थे और वे जीवों की रक्षा कैसी कोई भी एक इंद्री जीव उनसे घात को प्राप्तना हो जाए कोई भी दो इंद्री तीन इंद्री चार इंद्री पंचेंद्री जीव का उनके शरीर से बदना हो जाए इतनी संयम की कुसलता उनके अंदर आ जाती है इतनी संयम की रिधियां उनके अंदर प्रिगट हो जाती है कि वे किसी भी तरस या इस्थावर जीव की हिंसा उनकी किसी भी तरह की मनवचन काई की क्रिया से नहीं होती ऐसी रक्षा करने वाले वे यतिपती बने महा मुनिराज बने फिर जब वे मुनिराज बन करके इस तरह से अहिंसा का सैयम का तब का अध्यन करने लग गए और उसका भियास करने लग गए तब उनके अंदर अरहत पद प्राप्त हुआ केवलक ग्यान के माद्यम से उन्हें अरिहन्द दशा प्राप्त हुई और वे फिर जगत के उद्धारक बन गए अनेक असंख जीवों को उन्होंने अपने ग्यान से अपने केवल दर्शन से लोगों के अंतरंग के ये सब कर्तित भोक्तित मो भावों का विनास कर दिया उनको देखकर के ही लोगों के अंदर एक आत्मिक शांति उत्पन होती थी असंख असंख देवी देवता और अनेक अनेक मनुशियों ने उनके समक्छ रहकर के जब आरादना की तो सम्यक दर्शन ग्यान चारित्र को प्राप्त करके अनेक अनेक लोगों ने अपना आत्म कल्याण कर लिया ऐसे करके उन्होंने अर्यंत दसामे जगत का उद्धार किया आज जब वो सिद्ध दसामे भी है तो भी आज हम उनका गुडगान कर रहे हैं और उनके गुडगान से भी आज हमारे उपर भी वही पुन की बरसा हो रही है वही कृपा की बरसा हो रही है जब वो अद्रश भी है तो भी हम यहां से जब जब उनको याद करते हैं तब तब उनके माध्यम से हमारे उपर उनके अनंत दान के माध्यम से हमारे उपर वे दान आ जाता है हमें आज भी सब कुछ मिलता है बस आप लेते रहो टावर की रेंज में रहोगे तो सम मिलेगा नहीं समझे टावर जिसका अपना एक बहुत बड़ा एरिया होता है और उस एरिये की रेंज में रहोगे उससे कॉंटेक्ट बनाए रखोगे केविल लाइन बिची रहेगी आपके लिए हर चीज पहुचेगी अपने आप आप जब भी अपने किसी भी तरह से अपने एपरेटस को अपरेट करोगे उसको तुरंत उसको आउन करोगे आपके लिए कनेक्शन मिलेगा आपको सब कुछ दिखाई देने लगेगा आपके पास में सब कुछ आ जाएगा बस करना क्या है टावर से अपना कॉंटेक्ट बनाए रखना है टावर की रेंज में रहना है और अगर वे टावर आपकी रेंज में है तो आपको कभी मैसूस नहीं करना है कि हम कहीं दूर है टावर कहीं दूर है टावर कितनी भी दूर होती है तो भी अपनी रेंज से आपके लिए करेंट देती रहती है समझा रहा है पनागर की टावर तो है लेकिन ये टावर मोबाइल टावर है mobile समझते हो एक हाफ के हाथ में mobile होते हैं और एक ये mobile tower होती है mobile का मतलब गतीशील समझा रहा है ऐसी ये tower होती है लेकिन इस tower की range में अपने को बनाय रखने के लिए अपने को पुरशार्थ करते रहना पड़ता है ताकि हम इस range में रहेंगे तो वे positivity वे पुन्य वे सब अपने अंदर आता रहता है ऐसे सिद्ध भगवान भले ही बन जाए शांतिनात भगवान लेकिन हमने उनको अभी छोड़ा नहीं है और आपको भी यही सिच्छा दे रहा हूं कि आप उनको कभी मत छोड़ना मरते दम तक नहीं छोड़ना ऐसी उस टौवर से जुड़े रहना तो आपके लिए यह जो आगे कहा जा रहा है बल व्रधी करी इस्तुती यह बल की व्रधी आपके अंदर बनी रहेगी है ना दते चयो ग्रही जनाय महारत शांतिम संसे वी ते मुनी जनाय निजात्म शांतिम संवर्धते बहु बलं बलबाल कानाम तम शांतिनाथ मुनि पंसत तम नमामी ग्रही जन को जो महातुख से दूर करा देते शांति मुनी जन से से वित होने पर उनको देनिज की शांति ग्रही जन को जो महातुख से दूर करा देते शांति ग्रहस्त लोगों के लिए उनके दुख से दूर करके उन्हें शांति देते माने ग्रहस्तों के वी दुख दूर होते हैं भगवान शांतिनाथ की इस्तुति करने से आपके लिए ये भगवान शांतिनाथ की इस्तुति अगर केवल पाठ के रूप में होती है तो वे भी आप कर सकते हो आप लोगों ने इतना शांतिनाथ भगवान का गुडगान किया है आपका ये कर्तब भी बनता है क्या बनता है करतब भी बनता है करता बुद्धी नहीं क्या बनता है करतब भी बनता है कि हम उन शांतिनाथ की तरंगों से उनके उर्जा से और जो हमें ग्यान मिला है इस ग्यान से अपने आपको जोड़े रहें तो आपके लिए ये भाव आना चाहिए कि कम से कम हम एक बार इन सांतिनात भगवान के इन काव्यों का पाठ हम जरूर किया करें और तो कुछ कहा नहीं जा सकता अगर पाठ करने के साथ साथ समय मिलता हो हम भगवान का अवशे करते हो पूजन करते हो तो उसी पूजन में इस पूजन को सामिल कर लें और इसके साथ अर्ग चड़ा करके ये पूरा बिधान भी कर लें तो और अति उत्तम हो जाएगा अगर उसी के साथ में हमें कुछ और लगता हो कि भगवान का भक्ती भी हमें कुछ शक्ती लगा करके करना चाहिए दो घंटे एक घंटा भोजन का रखें बाकी का टाइम शांतिनाद भगवान की तरह सांती से गुजा रहें ये अगर हम कर लेते हैं तो वे आपके लिए एक बृत कहलाने लग जाएगा वे ऐसे बृत भी आप शांतिनाद भगवान के निमित से कर सकते हैं और इन बृतों के माद्यम से अपने करमों की निर्जरा कर सकते हैं ये सब उपाय हैं इन उपायों को आपको करते रहना है आपके दुखदूर होने का जितना भी तरीका हो सकता था सब आपको बता दिया गया है करना अब आपको है भगवान की सेवा करने वाले ग्रहस्त भी होते हैं मुनी महराज भी होते हैं इसलिए जब मुनी महराज उनकी सेवा करते हैं तो क्या करते हैं उनकी इस्तुतियां करते हैं उनके गुडगान करते हैं उनका तरह तरह से उनका ध्यान करते हैं इसके माध्यम से मुनी महराज को भी अपने करमों की शांती होती है मुनी महराज भी अभी करम से सहित होते हैं उन्हें भी अपने करमों की शांती करने के लिए भगवान शांतिनात की ऐसी ही ध्यान के माध्यम से शांती धारा करते रहना पड़ता है और वे हमेशा ऐसी सांतिधारा अपने अंतरंग में करते रहते हैं तुम बाहर करते हो मुनी महराज कहां करते हैं दीतर करते हैं क्योंकि उनके पास क्यों लोटा लोटिया तो है नहीं है समझ आ रहा है ना उनके पास भगवान है ना उनके पास मंदिर है ना उनका अपना कोई पानी है न कुछ है है ना तुमुने क्या करना जब जब उन्हें भगवान सांति नात को याद करना आख बंद की ओम अरहम परम शांति आने लग दी शांति यह उनका तुरंत भगवान की टौवर से अपना कनेक्शन होता है तुरंत उनके अंदर वे शांती का प्रभाह आता है और इस तरह से भगवान की शांती से अपनी अंतरंग आत्मा की शांती वे करते रहते हैं बल में बालक भी जो लोग होते हैं जो छोटी उम्र के होते हैं वे भी अगर अपना बल बढ़ाना चाहें तो शांती नाद भगवान की सरण में आएं चाहें वो बर्दमान गुरुप के लोग हो चाहें वो बालिका मंडल के लोग हो ये सब अपने बल को बढ़ाने के लिए भगवान की भक्ती करें जो बल में बालक हैं उनके भी बलको बढ़ाने वाले सांतिनाद भगवान हैं ऐसे सांतिनाद भगवान को मैं सतत नमस्कार करता हूँ सुन रहे हो पूरे विधान में पूरे 120 बॉलों में एक ओवर में कितनी बॉल होती है 6 मतलब कितने ओवर हो गए अरे बाई 20 इत ओवर हुए तो 20 ओवर में हमने केवल एक बॉल पर एक बार चौका लगाया था समझ आ रहा है ध्यान है न आपको एक बार चौका लगाया था अब लास्ट लास्ट में बनता है कि अंतिम बॉल पर छक्का तो एक लगना ही चाहिए समझ आ रहा है इसलिए ये आज छक्का लगने वाला तो लगई गया यू समझ लो भगवान सांति रात की ये इस्तुति करते हुए आपने पूरे 20 ओवर खेले है है न और हमने आपको पूरा खेलाया है कोई कोई से किसी कोई कोई बॉल मिस हो गई हो कोई न खेल पाया हो तो आपके पास में सब रिकॉर्डड एड़ है उससे खेल ले ना लेकिन आप लोगों ने जो भरपूर मन के साथ में अपने भावों के साथ में खेला है ये वो खेल है जो बड़े भागवान लोग इस खेल को खेल पाते हैं खेल आपको खिलाया है खेल सके तो खेल ले एक अनौखा खेल आप खिलाडी आप ही बनो खिलाडी खेल खुदी खेल बनो खुदी खिलाडी बनो खुदी खेलो किसी दूसरे की जरूती ना रहे समझ आ रहा है ये एक ऐसा खेल है जिस खेल में सब कुछ अपने आप खेला जाता है और ऐसा खेल बहुत लंबा भी खेल समझा रहा है ये 2020 बैसे तो आपका एक दिन में हो जाता है लेकिन ये 2020 ओवर का ये खेल चार महीने में खेला है और बड़ी निश्चिंत ता के साथ खेला कितने भी तरह के मौसम आए लेकिन इस खेल में कभी कोई रुकावट नहीं आई ये इस पिछ पे कभी कोई दिक्कत नहीं आई और इस पिछ पे उस पिछ को याद करते हैं अच्च अच्च खेलाडी जिस पे उन्होंने पूरा खेल खेला हो एक ही बैट्समैन पूरा ओवर खेलता रहे समझा रहा है किसी दूसरे को चांस दिया ही नहो ऐसा एक बैट्समैन अगर पूरा खेल खेल लेता है और जिस पिछ पे उसका पूरा खेल अच्चे डंग से खेल लिया जाता है और उसको उस पिछ पर पूरी सफलता मिल जाती है वे जिंदगी भर उस पिछ को याद रखता है कि यहाँ पर हमने यह खेल खेला था समझा रहा है हाँ बिना दर्सक दीरिगा के खेल कौन खेलता है खेल खेलने वाड़ा खेलाड़ी वले ही अपने आप में खेल रहा हो लेकिन दर्सकों सही तो उसका उत्सा बनता है इसी लिए तो कभी online cricket game success नहीं हो पाए जब तक corona रहा तो कोई भी online cricket success नहीं हो पाए कोईसी ने चाहा भी कि भाई अब खेल तो होना है online चलने दो नहीं हो पाएगा जब corona चला गया तभी वो हुआ stadium में लोग तो होने ही चाहिए जब तक सामने जो है तालिया बजाने वाले लोग नहीं हो तब तक उत्साहा batsman को आ कैसे सकता है तो ये उत्साहा भी आप लोगों के माद्यम से आता है किसी भी तरह का प्राकृतिक कोई प्रकोप नहीं होना और पूरा खेल बहुत अच्छे डंग से खेल लेना ये अपने आप में हर एक निमित्त की संयोगता से होता है किसी एक से नहीं होता अनेक निमित्त इसमें जुड़ते हैं आप लोगों की भक्ती का निमित्त है गुरु जनों की किरपा का निमित्त है गुरु जनों के आसीरवाद का निमित्त है भगवान सांतिनात के तीर्चित्रों का निमित्त है बड़े बड़े इन जिनविंबों की पुन्य का इनकी तरंगों का निमित्त है तब जा करके हम और आप बैट करके आनंद उस पिछ पर ले पाते हैं तब बैट करके आनंद नस पिता हैं